जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास नाइन का बारह पॉइंट एक का क्वेश्चन नंबर फोर। तो इसमें हमें त्रिकोण की परिमिति दी गई है फोर्टी टू, ठीक है। एक भुजा है अठारह, बी है टेन और सी हमें फाइंड करना है, मतलब कि निकालना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो त्रिकोण की परिमिति क्या होती है? तीनों बाजुओं का जोड़, ओके। और हमें दी गई है फोर्टी टू, तो ए है अट्ठारह, बी है दस और सी हमें निकालनी है। तो ए की जगह अट्ठारह, बी की जगह दस और सी हमें निकालनी है, बराबर फोर्टी टू, क्योंकि त्रिकोण की परिमिति हमें दी गई है। अट्ठारह और दस को जोड़ा तो अट्ठाईस, अब क्योंकि यहाँ अट्ठाईस प्लस का था, इस तरफ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। बयालीस में से अट्ठाईस को माइनस किया तो आया चौदह, यानी कि सी आ गया हमारा चौदह। तो ए भी आ गया, बी भी आ गया और सी भी आ गया। तो अब हम निकालेंगे एस। एस निकालने के लिए हमें तीनों बाजुओं की ज़रूरत होती है। तो A plus B plus C बटे दो, तो ए अठारह, दस और चौदह को यदि हम जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा फोर्टी टू, ठीक है, बटे दो। अब दो को इससे हम काटेंगे तो हमारे पास आएगा इक्कीस, यानी कि एस आ गया हमारा इक्कीस। अब हम क्या निकालेंगे? एस माइनस ए, ये देखिए एस माइनस ए यानी कि इक्कीस माइनस अट्ठारह कितना आ जाएगा? तीन। एस माइनस बी यानी कि इक्कीस माइनस दस तो हो जाएगा ग्यारह, और एस माइनस सी तो इक्कीस माइनस चौदह यानी कि सेवन। अब निकालेंगे त्रिकोण का क्षेत्रफल, तो इसके लिए हम लगा देंगे फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है? S, S minus A, S minus B, S minus C और इस सब पे है रूट। तो एस क्या था हमारा? इक्कीस, एस माइनस ए आया है हमारा तीन, एस माइनस बी है ग्यारह और एस माइनस सी है सेवन, ठीक है। अब इक्कीस को हम सात गुणा तीन लिख सकते हैं ताकि इस तीन का पेयर बन जाए और इस सेवन का पेयर बन जाए, है ना। रूट में से बाहर निकालना है तो पेयर बनाने पड़ेंगे अंदर। तो देखिए इसका पेयर बन गया और इसका पेयर बन गया, तो इसको ले लेते हैं बाहर। इस तीन का पेयर बन गया, इस तीन का पेयर बन गया, तो इसको निकाल लेते हैं बाहर। अब ग्यारह का कोई पेयर नहीं है तो वो रूट में ही रहेगा, ठीक है। तो सात तिया इक्कीस रूट ग्यारह हमारा आंसर आ चुका है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।